अगर छोटा सा एरिया में सीढ़ी बनवा रहे हो ना, वीडियो ज़रूर देख लेना। पाँच बाय सात फीट एकदम छोटा सा एरिया है, इसमें कैसे बनेगा सीढ़ी पूरा एक एक चीज़ हम बताने वाले हैं, ठीक है। राइज़र कितना आएगा, क्या होता है राइज़र, ट्रेड कितना आएगा, क्या होता है ट्रेड, एंगल कितना आएगा, क्या होता है एंगल, सब कुछ बात करने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं। देखो हमारा सीढ़ी कुछ इस हिसाब से बनता है ऐसे। हमारा स्लैब का जो हाइट है कुछ दस फीट है, ये इस हिसाब से आपका सीढ़ी बनता है, बनता है ना। हमारा यहाँ से सीढ़ी उठता है और इस हिसाब से जाता है, इस हिसाब से ऐसे जाता है, जाता है, आप सभी को पता होगा ऐसे जाता है सीढ़ी। तो हम यहाँ से जो इस पे चढ़ते हैं, ये ऊंचाई जो है एक स्टेप से हम दूसरा स्टेप पर जाते हैं, इसको बोलते हैं राइजर, ऊंचाई को बोलते हैं राइजर, ठीक है। और जिस पर हम पैर रखते हैं इसको बोलते हैं ट्रेड। समझ में आ गया होगा, आपने देख लिया है पैर कैसे हिसाब से रखते हैं। और ये ऊंचाई है एक दूसरे पर जाते हैं उसको बोलते हैं ट्रेड। अब हम यही दो ठो चीज़ निकाल लेंगे ना तो आपका सीढ़ी बन जाएगा अच्छा से। और एक वो एंगल यहाँ पर, बस आपका सीढ़ी आराम से बन जाएगा। कैसे बनेगा वो समझो, कितना एडजस्टमेंट होगा। आपके लिए हम ये बना के रखे हुए हैं, इसको समझाएंगे। पहले यहाँ पर समझ लेते हैं। आपका छत का हाइट दस फीट है, कितना है, दस फीट। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं राइजर निकालने के लिए दस फीट, और हम भागा लगा देते हैं यहाँ पर राइजर के लिए कि ये हाइट कितना हम रखें। तो ये मिनिमम हाइट जो है, आप अगर मॉल तॉल जा रहे हैं, रेलवे स्टेशन जा रहे हैं, तो पाँच से लेके और साढ़े पाँच इंच के अंदर में रहता है, ठीक है, साढ़े पाँच इंच के अंदर में रहता है। ये आपका क्या रहता है, सीढ़ी का स्टेप, ठीक है, जो राइजर होता है। तो हम यहाँ पर कितना लेंगे, घर है, घर के लिए हम लेंगे, उस हिसाब से लेंगे कि हम ऐसा ना हो कि ज़्यादा चढ़ भी नहीं पाएंगे। सीढ़ी बनाया जाता है हमेशा बड़े बुजुर्ग बीमार लोगों को देखते हुए कि बीमार लोग भी चढ़ सके आराम से। तो हम यहाँ पर कितना लेते हैं, साढ़े सात इंच। तो हम यहाँ पर सेवन पॉइंट फाइव इंच ले लेते हैं सीढ़ी के लिए जगह, ये जो स्टेप है। तो इससे भाग लगाइएगा तो आपका कितना आ जाएगा, सोलह नंबर ऑफ राइजर। कितना आया, सोलह नंबर ऑफ राइजर। आप ट्रेड भी निकाल लो, सोलह में से एक घटा देंगे तो कितना होगा, पंद्रह। तो पंद्रह ट्रेड आ गया। अब ट्रेड क्या चीज़ होता है, जिस पर आप पैर रखते हैं इसको ट्रेड बोलते हैं। अब आगे चलते हैं ये एंगल की तरफ। तो ये एंगल आप लोग हमें कमेंट करके बताना कितना आएगा। आगे हम यहाँ पे बात कर रहे हैं ये अब एडजस्ट कैसे होगा।
हमारा तो साइज कम है तो हम यहाँ पर एडजस्ट किए हैं। देखो ये टोटल यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है, ये लंबाई सीढ़ी का सात फीट और पाँच फीट चौड़ाई है। तो हम अढ़ाई फीट यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई ले लिए हैं और यहाँ से यहाँ तक अढ़ाई फीट चौड़ाई, तो पाँच फीट इधर हमारा हो गया पूरा। उसके बाद यहाँ से हम यहाँ तक जो साइज लिए हैं वो सात फीट लिए हैं। सात फीट मतलब कि चौवन इंच यहाँ पर हम अढ़ाई फीट का यहाँ लैंडिंग ले लिए हैं, तीस इंच। कितना? तीस इंच, मतलब कि अढ़ाई फीट यहाँ पर लैंडिंग ले लिए हैं और बाकी हम यहाँ पर सीढ़ी का जीना ले लिए हैं जिस पे चढ़ के जाएंगे, राइजर ट्रेड। अब यहाँ पर हमें ये जो एडजस्ट हुआ है ये कैसे होगा इसको समझो। तो हमारा टोटल ये चौवन इंच यहाँ पर लिए हैं, तो चौवन इंच लिए हैं, ठीक है, चौवन इंच है। उसके बाद हमारा जिस पर ये पैर रखते हैं ना, ये इसका चौड़ाई अभी तक अभी देखे होंगे मैक्सिमम लोगों का जो पैर का साइज होता है वो आठ इंचेस, आठ से नौ इंच तक आता है, आता है ना पैर का साइज। तो हम उस हिसाब से मान लो नौ इंच ले रहे हैं, अगर उससे कम लोगे तो फिर गिरने पड़ने का डर होता है, यहाँ से पैर फिसल जाएगा, इसीलिए हम मान लो नौ इंच ले लिए। तो नौ इंच के हिसाब से भाग लगाएंगे तो छः आया, कितना आएगा छः। तो यहाँ से चौवन इंच जो हम लिए हैं इसमें छः गो एडजस्ट हम करेंगे स्टेप, ठीक है, जिस पर पैर रखते हैं, तो छः गो यहाँ तक हो गया। और हम इस साइड जितना लिए हैं उतना ही इस साइड भी ले लेंगे, तो छः गो, टोटल कितना हो गया बारह, यहाँ पर बारह। और हम चार जोड़ेंगे तब ना सोलह होगा, चार और जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएगा, ये सोलह निकल के आएगा। तो हमारा यहाँ तक तो क्लियर हो गया ना बारह। अब ये जो चार गो है हम यहाँ पर बैठा है लैंडिंग में, लैंडिंग आपका इस हिसाब से बनता है, बनता है ऐसे आपका बीच में हो गया है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर पैर रखना पहला, दूसरा यहाँ पर छेवा होके जाएगा ऐसे, फिर तीसरा यहाँ पर आप पैर रखोगे, ठीक है, सॉरी यहाँ पे, और चौथा यहाँ पर रखोगे, फिर पांचवा जैसे आप चल रहे थे वैसे चलते चले जाओगे, ठीक है। तो ये इस हिसाब से बनाया गया है, देख लो। तो ऐसा ही आपका सीढ़ी बन के निकलने वाला है। बाकी इसमें अब आता है एंगल, तो एंगल आप लोग हमें कमेंट करके बताना, अगर नहीं समझ में आ रहा है एंगल क्या होगा कैसे होगा, तो फिर हम इसको कमेंट में बता देंगे और एक वीडियो इसके लिए पर्सनली बना देंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।